गुड मॉर्निंग बेटा, welcome again. काफ़ी उम्मीद है कि आपको पिछले टॉपिक्स याद रहे होंगे। हम लोग कर रहे थे Ampere's Law, इतना टाइम भी नहीं हुआ है हम लोगों को। Ampere's Law में हमने एक एप्लीकेशन कर लिया था Ampere's Law का, that was field due to a thick long wire. बहुत कुछ सीखा था Ampere's Law में, तो थोड़ा बहुत दिमाग में रहा होगा आपके, उम्मीद है रहना भी चाहिए। कंटिन्यूटी में बात रही है, थोड़ा सा ब्रेक रहा है बीच में। अब बात कर रहे हैं एक अगली एप्लीकेशन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इससे न्यूमेरिकल भी आता है और ये डेरिवेशन सीधा-सीधा भी एग्जाम में आता है। क्या है application? Field due to a solenoid. जैसे ही मैं इस नाम को पढ़ रहा हूं मुझे एक नाम दिख रहा है इसमें Solenoid, जो थोड़ा सा शायद हमने ना भी सुना हो और हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने टेंथ क्लास ढंग से पढ़ी होगी तो सुना भी होगा एक बार। तो पहले तो हम थोड़ा सा Solenoid के बारे में बताएंगे है क्या, फिर आगे बढ़ेंगे, फिर बात करेंगे इसका फील्ड कैसे निकालते हैं। जिनको Ampere's Law का स्टेटमेंट भूल गया है वो भी अभी मैं जिक्र करूंगा एक बार। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं, इसमें से एक टर्म चुरा लिया मैंने Solenoid, कि ये Solenoid क्या है। देखिए एक बार, ये हेडिंग तो है ही हमारी, बस थोड़ी देर समझ लेते हैं what is Solenoid. Solenoid क्या है? किसी सिलेंड्रिकल बॉडी पर, अब किसी का मतलब किसी मत समझना कि कोई भी एरी गैरी बॉडी ले ली, बताऊंगा अभी इसके बारे में भी, ये थोड़ा जिक्र इसका फिफ्थ चैप्टर में आता है, वो किसी कौन है, अभी सुनना ध्यान से। किसी सिलेंड्रिकल बॉडी के ऊपर मैं रैपिंग कर दूं वायर की, वायर लपेट दूं पूरी सिलेंड्रिकल बॉडी पर, वायर लपेट दूं, कंडक्टिंग वायर, उस डिवाइस को कहते हैं Solenoid. कुछ समझ लगी बात? किसी सिलेंड्रिकल बॉडी पर मैं क्या लपेट दूं, वायर लपेट दूं, कंडक्टिंग वायर। और वो कंडक्टिंग वायर तो है लेकिन उसके ऊपर से कोटिंग हो रखी है इंसुलेटिंग की, इंसुलेटेड कोटिंग हो रखी है इस तरीके से, ताकि अच्छा इंसुलेटेड कोटिंग क्यों हो रखी है? अब मैं इसके ऊपर लगातार वायर लपेटूंगा तो वायर अगर इंसुलेटेड, इंसुलेटेड कोटिंग नहीं होगी तो वो एक दूसरे को टच करते रहेंगे, तो क्या करंट शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, सीधी भाषा में बोलें शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। इसलिए उसको ऊपर से क्या करते हैं, वैसे वायर तो कॉपर का है लेकिन उसके ऊपर से क्या कर दी है, इंसुलेटेड कोटिंग कर दी है, ताकि शॉर्ट सर्किट की प्रॉब्लम ना आए। करंट तो अंदर चल रही है ना, ऊपर से क्या कर दी है, शॉर्ट सर्किटिंग कर दी है। तो ये जो किसी है, ये जो किसी मैंने बोला किसी सिलेंड्रिकल बॉडी, ये किसी में कोई फेरोमैग्नेटिक बॉडी हो सकती है। कैसी बॉडी हो सकती है? फेरोमैग्नेटिक बॉडी हो सकती है। तो कुल मिलाकर क्या बना, किसी सिलेंड्रिकल बॉडी ये रही एक सिलेंड्रिकल बॉडी, बहुत सुंदर बनाएंगे, जितना सुंदर बनेगा उतना ही अच्छा लगता है। के ऊपर मैंने क्या कर दी है, रैपिंग कर दी है, वायर की लपेट दी है, इसको बाइंडिंग बोलते हैं। वायर को लपेटना क्या बोलते हैं, बाइंडिंग बोलते हैं। वाइंडिंग कर दी है, देखिए मैंने बहुत सुंदर सी, घूम घूम के वायर आ रहा है। ये है हमारा Solenoid. थोड़ा सा अच्छा सा लग रहा होगा, ठीक ठाक सा। ये Solenoid है। तो डेफिनेशन क्या बन गई, आप बना, इसमें डेफिनेशन की क्या जरूरत है, आपके समझ में आनी चाहिए बात। ये क्या है, वायर लपेटा हुआ है, ये सिलेंड्रिकल बॉडी है। अब मैं आपसे बोलूं, अगर इसके बीच से ये सिलेंड्रिकल बॉडी सरका ली जाए, बात बहुत ध्यान से सुनना, अगर बीच से ये सिलेंड्रिकल बॉडी सरका ली जाए, बाहर निकाल लूं मैं धीरे से, तो अब ये बच जाएगा खाली, और उस सोलेन रहेगा तो Solenoid ही, रहेगा तो Solenoid ही, उस Solenoid को मैं बोलता हूं एयर फिल्ड Solenoid. क्या बोल देता हूं, एयर फिल्ड Solenoid. वर्ड सुन लिया है। अगर इसके अंदर ये बॉडी रखी है तो वो जो बॉडी है वो फिल्ड Solenoid. अगर मैं बोलूं इसके अंदर आयरन है तो मैं बोलूंगा आयरन फिल्ड Solenoid. अब मैं बोलूं मैंने ये आयरन सरका लिया बाहर, इसके अंदर कौन रहेगी, एयर, तो मैं बोलूंगा एयर फिल्ड Solenoid. कुछ समझ लग गई बात, दो नाम सीख गए। ये नाम पेपर में क्वेश्चन में फंस जाते हैं कि air filled solenoid, iron filled solenoid और फलाना ढिकाना फिल्ड Solenoid, कुछ भी हो सकता है। चलिए अब मेरी बात सुनना, वायर लपेटा है तो इसके दो एंड फ्री होंगे, दो एंड फ्री होंगे तो उन दो एंड्स के थ्रू हम क्या करेंगे, सर्किट कनेक्ट करेंगे। ये अब अच्छा नहीं लगेगा अगर मैं ऐसे कनेक्ट बता रहा हूं, बस दिखा के सर्किट कनेक्ट कर देंगे। तो अब इसमें क्या जाने लगेगी, करंट जाने लगेगी। तो अब ये कहलाएगा करंट कैरिंग Solenoid. अब इसको क्या कहेंगे, करंट कैरिंग। अगर मैंने बैटरी लगा दी, करंट लगा दी, तो ये क्या हो गया, करंट कैरिंग Solenoid. तो हालांकि ये अब बातें आप सीखते जा रहे हैं छोटी छोटी, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें से। अब मेरी बात सुनना, इसकी ये रही लेंथ कितनी है, L, this is total length. अब एक टर्म आता है आइडियल Solenoid. क्या टर्म आता है, अगला टर्म है ये आइडियल Solenoid. तो आइडियल Solenoid क्या होता है, उसकी एक छोटा सा कंडीशन है। कोई भी Solenoid को मैं आइडियल बोल सकता हूं कब, जब मैं बताने जा रहा हूं, जब इसकी जो लेंथ है, इसकी जो लेंथ है Solenoid की वो बहुत ज्यादा हो as compare as compare to the radius of the solenoid. कुछ सुना, if the length of the solenoid is much much greater than the radius then it is called as ideal solenoid. बशर्ते, बशर्ते इसमें नंबर ऑफ टर्न्स बहुत ज्यादा हों, या फिर मैं बोल सकता हूं, अच्छा एक टर्म इंट्रोड्यूस कर ही दे रहा हूं, इसको मैं क्या बोलता था, वायर लपेटने को बाइंडिंग बोलता हूं। अगर ये टर्म बखरे बखरे हैं यानी दूर दूर हैं, लूज, उसको क्या बोलते हैं, लूज वाइंडिंग। दो तरीके की बाइंडिंग हो सकती हैं, लूज वाइंडिंग या फिर अगर बहुत पास पास है तो उसको क्या बोलते हैं, टाइट बाइंडिंग। वर्ड सुन लेना मेरा, बाइंडिंग इसको क्या बोलते हैं, वायर लपेटने को बाइंडिंग। दो तरीके की हो सकती है, या तो लूज या फिर टाइट। तो आइडियल Solenoid के लिए क्या कंडीशन हुई, पहली कंडीशन कैसी बाइंडिंग होनी चाहिए, टाइट। ये कंडीशन है किसके लिए, आइडियल Solenoid के लिए। दूसरी कंडीशन, इसकी लेंथ जो है, मान लिया इसकी रेडियस कितनी है, आर है, this is the radius, तो इसकी लेंथ जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा होनी चाहिए रेडियस के रिस्पेक्ट में। अगर ये दो कंडीशंस हैं तो वो Solenoid क्या कहा जाएगा, आइडियल Solenoid. अब आइडियल Solenoid पढ़ रहे हैं तो कुछ फायदा जरूर होगा उसका, कुछ सिचुएशन होगी, सिचुएशन बोल रहा हूँ सॉरी, क्या होगा, कुछ उसका यूज़ करेंगे हम अपनी इस पूरी कहानी में, पूरी जर्नी में। तो वो यूज़ क्या है अभी बताने जा रहा हूँ। अब आइडियल Solenoid तो हमने पढ़ लिया, कंडीशन लिख ली, क्या होता है अभी प्रूव करूंगा इसको। फॉर आइडियल Solenoid फील्ड, अब ये फायदा है इसका, field inside it is uniform. इसके अंदर फील्ड कितना होता है, यूनिफॉर्म होता है, यूनिफॉर्म मतलब सेम रहता है। And outside it is zero. ये फायदा है आइडियल। और आइडियल चीजें हम बोल देते हैं, आइडियल का मतलब हमारी थ्योरेटिकली बात है, वो प्रैक्टिकल बात नहीं है, थोड़ा बहुत लमसम चेंज होता है, लेकिन आइडियली बात क्या कह रहे हैं कि आइडियल Solenoid के लिए फील्ड इनसाइड it कैसा होगा, यूनिफॉर्म होगा, और आउटसाइड it कैसा होगा, जीरो होगा। तो पहले अभी इसका Solenoid का छोटा सा डिस्क्रिप्शन हमने पढ़ा है, आते हैं अभी इस अपने टॉपिक पर। इतना आपने नोट डाउन कर लिया है, I hope सभी ने कर लिया है, बात सारी समझ में आ गई है। कितने टर्म पढ़ लिए? बाइंडिंग क्या होती है? Loose, tight. Ideal solenoid क्या होता है? लेंथ ज़्यादा हो किसके रिस्पेक्ट में? रेडियस के रिस्पेक्ट में। उस आइडियल Solenoid के लिए एक और कंडीशन होती है, बाइंडिंग कैसी होनी चाहिए? टाइट। टाइट मतलब टर्न्स बहुत ज़्यादा हों, बहुत पास पास टर्न्स हों। इसके बाद मैंने क्या बोला, आइडियल Solenoid होगा तो क्या होगा? तो इसके अंदर फील्ड जो होगा वो कैसा होगा? यूनिफॉर्म। कौन सा फील्ड? कौन सा फील्ड? अरे कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? Magnetic Field की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? Magnetic Field की बात हो रही है। तो कौन सा फील्ड यूनिफॉर्म होगा? यहाँ पर मैंने चिपकाया नहीं है, एक वर्ड चिपका सकते थे, Magnetic Field इनसाइड it. इतना तो होशियार हैं ही आप, हैं कि नहीं हैं? हटा दूं इतनी कहानी। एक और बात मैंने बोल दी थी, एयर फील्ड Solenoid क्या था? जिसके अंदर से क्या हटा दें, क्या हटा दें, ये जो सर्कुलर बॉडी लगी थी वो हटा दें। तो अब मेरी बात सुनना बहुत ध्यान से, मैं इसको हटा रहा हूं बीच वाली रॉड को, अब ये एयर फील्ड Solenoid बना रहा हूं। बहुत ध्यान से, मेरे पेन चलने पर नजर होनी चाहिए आपकी, किस तरह से मेरा पेन चल रहा है। इसके दो फ्री एंड होंगे, एक इस तरफ होगा एक इस तरफ होगा, वायर लपेटा है तो। तो ये रहा एक फ्री एंड और देखना ये रहा एक लूप। भैया सुनना, ऐसे ही अब लपेट रहा हूं वायर में, छोटा सा बना दिया हमने। मेरी बात सुनना बहुत ध्यान से, नजर आपकी। ये रहा है वायर, ये जो एंड आया है ये रहा है वायर, घूम के अंदर गया, फिर बाहर आया, फिर घूम के अंदर गया, फिर बाहर आया। यानी कि ये जो पोर्शन मेरा है ये कहां है? बैक साइड में है। जो मैं डॉटेड करे दे रहा हूं वो किस तरफ है? बैक साइड में है। और जो पोर्शन सॉलिड में दिख रहा है लूप का वो किस तरफ है? बाहर की तरफ है। ये बाइंडिंग्स बहुत पास पास हैं, यानी कि ये आपस में एक, एक तरीके से देखें तो कंप्लीट लूप बन रहे हैं। ये क्या बन रहे हैं? कंप्लीट लूप बन रहे हैं। और ये लूप आपने सुने सुने से देखे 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 से लग रहे होंगे आपको। अगर देखे देखे से लग रहे हैं, मैं बोल सकता हूं कि ये जो कहानी बन रही है अब ये बहुत सारे लूप्स का कॉम्बिनेशन है। क्या? Loop number one, loop number two, loop number दस, लूप नंबर पचहत्तर, ऐसे हो गए। कहानी सुनते जा रहे हैं आप सारी। तो what is solenoid, what is ideal solenoid, एक अलग टर्म्स में, अपनी अपने फायदे की लैंग्वेज में, एक combination of very closely placed circular loops. What is ideal solenoid? A combination of very closely placed circular loops. I hope आपको बात समझ गए होंगे। चलिए अब मैं इसमें क्या करने जा रहा हूं, मैं इसमें बैटरी लगाने जा रहा हूं और इसमें करंट लाने जा रहा हूं। मान लिया इसमें ये करंट चल रही है, अब बैटरी लगाएंगे तो डायग्राम बदसूरत सा लगने लगेगा। मेरी बात सुनिए आपने, नज़र बहुत पैनी होनी चाहिए बच्चे। एक मिनट के लिए पॉज ले रहा हूं, नज़र आपकी पैनी नहीं हो पाएगी नहीं तो।
हम्म, इसका फोकस गड़बड़ था आई थिंक, मैंने सेट नहीं किया था, अब ठीक होगा, अब ब्लर नहीं करेगा ये। क्या बोला मैंने? नज़र पैनी रखिएगा। हाँ, ये करंट आ रही है आई, इस पॉइंट पर नज़र होनी चाहिए आपकी। जैसा वायर मैंने दिखाया था, ये करंट यहां से चली और इस पॉइंट पर कहां घुस रही है, अंदर जा रही है, फिर बाहर निकल रही है। यानी कि इस वाली ब्रांच में अब ऐसे करंट चल रही है, दिखती जा रही है सबको। ये करंट घूम के गई और बाहर निकल आई, फिर यहां से जाएगी और यहां से घूम के निकलेगी, इसी तरीके से चलती रहेगी करंट। क्लियर इतनी बात? और इस तरीके से यहां से बाहर निकल जाएगी। सबको दिख गई इतनी बात? जितना बड़ा जितना सुंदर डायग्राम बनेगा उतना ही चीज़ें क्लियर बनती जाएंगी। तो मैं अपनी तरफ से पूरी बेस्ट कोशिश कर रहा हूं। अब मेरी बात सुनना, थोड़ा बहुत आपको रिकॉल करा देता हूं कि आपको मैंने बताया था कि Ampere's Law की जब मैं बात करता हूं, उसके एप्लीकेशंस या Ampere's Law का यूज़ करने की बात करता हूं, तो मुझे तब यूज़ कर सकता हूं मैं उसको जब मुझे फील्ड की डायरेक्शन पता हो। कुछ याद आई बात? मैंने एक लिमिटेशन भी बताई थी Ampere's Law की। ये तब काम करता है जब मुझे क्या पता हो, जो फील्ड निकालना है उस फील्ड की डायरेक्शंस पता हो। अगर नहीं पता होंगी तो नहीं चलेगा काम। तो अब मुझे अगर इसके लिए फील्ड निकालना है, Ampere's Law लगाना है, तो मुझे क्या पता होनी चाहिए? मुझे फील्ड की डायरेक्शन पता होनी चाहिए कि इस Solenoid में फील्ड कैसा बन रहा है। तो वो डायरेक्शन पता करने के लिए अब मैं आपको सिखा रहा हूं डायरेक्शन। नज़रें बहुत शार्प, किसी एक लूप को पकड़ लो, किसी एक लूप को पकड़ लो। मैंने इस लूप को जूम इन किया, बाहर निकाला, इस लूप को पकड़ा, थोड़ा फोकस इस पे बढ़ाया अपना और बाहर निकाल लिया, और ये लूप कुछ ऐसा दिख रहा है हमें, जो बहुत पॉपुलर रहा है हमारी अब तक की फिजिक्स की जर्नी में इस चैप्टर की। क्या यही है वो लूप? ऐसा ही है। क्या इस लूप के लिए बच्चे हम लोगों ने फील्ड लाइंस बनाना सीखा है? बिल्कुल सीखा है। क्या सीखा था कि जैसे ही करंट घूम रही है सर्कुलर लूप में, वैसे ही राइट हैंड की फिंगर्स घुमा दो। ये करंट यूं करके घूम रही है, शायद आपको मेरा हाथ बिल्कुल अच्छे से दिख रहा होगा, करंट यूं करके घूम रही है तो मैं भी अपने राइट हैंड की फिंगर्स को यूं करके घुमा देता हूं। क्लियर है इतनी बात? मैंने राइट हैंड की फिंगर्स को यूं करके घुमा दिया तो थंब किधर जा रहा है? लेफ्ट साइड जा रहा है। तो मैंने फील्ड लाइंस बनाना सिखाया था आपको, ये हो गई इसकी फील्ड लाइन। ये कहां पर हो गई? सेंटर पे हो गई। इसके बाद मैंने बताया था एक कुंडल से बना देते हैं कुछ इस तरीके से, यही बनती थी, शायद याद होगा, नहीं है तो पिछले लेक्चर्स में देख सकते हैं, आपने नोट्स बनाए हो तो वहां पर देख सकते हैं कि ये कुछ फील्ड लाइंस बनाते थे हम लोग। ये सभी क्या बंद करती थी? सर्कुलर लूप्स बनाती थी।
क्लियर है इतनी बात? अब मैंने बोला कि ऐसा एक लूप तो है नहीं सर, कितने हैं? बहुत सारे हैं, एक के पास एक और रखा है। तो मैंने इसके पास एक और रखने की कोशिश की, जितने पास ये हैं उतने पास मैं दिखा नहीं सकता आपको, हमारी बनाने की ड्राइंग की एक लिमिटेशन है। इसके पड़ोस वाला लूप उठा लिया, ये भी तो वैसे ही करंट शो कर रहा है, ये भी तो वैसे ही करंट दिखा रहा है। क्या इसके लिए भी फील्ड लाइंस बना सकते हैं हम? बना दी, क्या वही सेम आएगी फील्ड लाइन? वही सेम आएगी तो मैं बता रहा हूं, मेरे पास अब देखना जरा ध्यान से, क्या इस वाले लूप के लिए फील्ड लाइन बोलूंगा तो ये आ गई सेंटर पे, ये आ गई ऊपर और ये आ गई नीचे। ये सभी क्या बनाएंगी? लूप्स बनाएंगी। अब मेरी बात सुनना, क्या सेंटर के पास जो फील्ड लाइंस हैं वो एक ही डायरेक्शन में हैं, दिख रही होंगी, ऐड हो गई। जो इसके बाहर की तरफ है, जरा देखना, यहां तक तो अपना क्या है, Solenoid है, Solenoid के बाहर की तरफ हम जा रहे हैं तो देखना ये वाली फील्ड लाइन ऊपर जा रही है, ये वाली नीचे आ रही है, एक ऊपर जा रही है एक नीचे आ रही है, मतलब कुछ गड़बड़ हो रही है, एक ऊपर जा रही है एक नीचे आ रही है, मतलब एक दूसरे को क्या कर रही हैं, कैंसिल आउट कर रही हैं। कुछ दिखाई दिया आपको, फीलिंग आ रही है थोड़ी बहुत। ऐसे ही यहां पर देखना, Solenoid के बाहर, Solenoid के बाहर ये वाली फील्ड लाइन ऊपर चढ़ रही है, ये वाली नीचे जा रही है। जब इनको और पास पास बनाएंगे ना तो ये और ज़्यादा क्लियर दिखेगा। तो ये वाले फील्ड एक दूसरे को कैंसिल कर दे रहे हैं, ये वाले फील्ड एक दूसरे को कैंसिल कर दे रहे हैं, और फील्ड बच कैसा रहा है, इनसाइड दी Solenoid बच रहा है, वो कैसा हो रहा है, यूनिफॉर्म हो रहा है। कुछ सुनी बात? हालांकि इसमें मैं बोल जरूर रहा हूं यूनिफॉर्म हो रहा है, लेकिन यूनिफॉर्म सिर्फ कहां पर रह रहा है, नियर दी सेंटर। सिर्फ कहां पर यूनिफॉर्म है, नियर दी सेंटर। सेंटर से थोड़ा सा भी ऊपर चलेंगे तो वो उतना यूनिफॉर्म नहीं रहेगा, लेकिन हम मान लेते हैं एक आइडियल सिचुएशन बच्चों के हिसाब से क्या मान लेते हैं कि आइडियल है। तभी भी बोलता हूं जब पेपर में क्वेश्चन आता है ना एग्जाम में, तो आता है क्वेश्चन कि find the field inside the solenoid near its axis, इसकी एक्सिस के पास। एक्सिस तो समझ गए होंगे ना, सिलेंडर की एक्सिस क्या होती है, ये होती है इसकी एक्सिस। इसकी एक्सिस के पास पूछते हैं, वो भी, वो भी होशियार हैं, कम नहीं है वो भी। हालांकि बच्चे उसको कुछ समझते ना हो, बता दिया मैंने, डन है इतनी बात। तो अब बात सुनना, किधर आ रही हैं फील्ड लाइंस इस Solenoid के लिए? लेफ्ट साइड आ रही हैं, लेफ्ट साइड आ रही हैं, तो मैं इसकी फील्ड लाइंस बना देता हूं लेफ्ट साइड। कैसी बनेगी? लेफ्ट साइड, ये रही फील्ड लाइंस, ये रही फील्ड लाइंस, ये रही फील्ड लाइंस।
लेकिन होता क्या है, जब ये इस Solenoid के मुखड़े से बाहर निकलती हैं तो ये थोड़ी सी स्प्रेड हो जाती हैं, थोड़ी सी क्या हो जाती हैं, स्प्रेड हो जाती हैं, बिखर जाती हैं, सेपरेट हो जाती हैं, इनका मुंह खुल जाता है। और इस मुंह खुलने की प्रक्रिया को मैंने आपको सिखाया था, क्या कहते हैं, एजेस पर फील्ड लाइंस का मुड़ जाना इज कहला, इज, इज कॉल्ड क्या, fringing of field lines, is called fringing of field lines. क्या कहलाता है ये प्रोसेस, क्या कही जाती है, फ्रिंजिंग कही जाती है, एजेस पर फील्ड लाइंस का खुल जाना। I think इतनी सब बातें क्लियर हैं आपको, इसकी फील्ड लाइंस बनानी भी आ गई। अब मैं आपको कोई सा भी Solenoid दूं, आपको फील्ड लाइंस बनाने के लिए क्या करना है, बात इतनी देर में कुछ सीखे हैं कि नहीं सीखे हैं, क्या करना है, लूप के लिए काम करना है। जैसा लूप में आप फील्ड निकालते थे वैसे ही Solenoid के लिए फील्ड निकालेंगे। बात पल्ले पड़ी। Solenoid में करंट यूं घूम रही है, आप बस वैसे ही राइट हैंड की फिंगर्स घुमा देंगे, थंब आ जाएगा, बस खत्म कहानी हो गई फील्ड की। चलिए ये यहां तक कहानी क्लियर है। अब मैं आता हूं अपनी प्रोसेस पे जो मुझे करना है बेसिकली। हटा दूं ये ऊपर वाला डायग्राम भी, हम्म, देखिएगा। अब इसके लिए फील्ड निकालना है, इसको थोड़ा सा और एक बार की मेहनत और है, दो मिनट की। वो दो मिनट की मेहनत किस लिए है, अभी भी ये डायग्राम अच्छा तो बहुत है लेकिन डेरिवेशन के पर्पज से उतना सुंदर नहीं बना है अभी। अब इसको, इसकी क्या कहते हैं, सुंदरता में चार चांद लगाने बाकी हैं। नजर रखना अब मेरी जो मैं बोल रहा हूं उस पर। करंट को नजर में रखेंगे, आपको शायद याद भी हो गई होगी अब तक तो करंट ये थी करंट। इस मुखड़े पर देखना, इस वाले पॉइंट पर क्या करंट अंदर घुस रही थी, यूं चल रहा था ना, इस टॉप मोस्ट पॉइंट पर करंट अंदर घुस रही है, बॉटम मोस्ट पॉइंट पर करंट बाहर आ रही है, फिर अंदर घुस रही है, फिर बाहर आ रही है, ये चल रही है करंट। और अगर ऐसी चल रही है तो इसकी जो ऊपर वाली बाउंड्री है, इन सभी पर करंट किधर जा रही है, अंदर जा रही है। बहुत अच्छी बात है। और जितनी भी लोअर मोस्ट बाउंड्री है उन पर करंट कहां आ रही है, बाहर आ रही है। अरे तो ये कितना अच्छा प्यारा रिप्रेजेंटेशन हो गया Solenoid का मेरा। ये अंदर जाने वाली करंट, ये बाहर आने वाली करंट। क्या अब बहुत सुंदर लग रहा है डायग्राम, I hope लग रहा होगा अभी। तो this is our representation of solenoid या करंट कैरिंग Solenoid. बहुत स्मूथली, बहुत धीरे धीरे चल रहा हूं, एक एक बात समझ में आनी चाहिए सभी के, कोई भी ऐसा ना हो कि जिसको ये बात चूक जाए। इतने स्मूथली चल रही है कहानी अभी। चलिए, इसका फील्ड मैंने बना लिया था। फील्ड किस तरफ निकल रहा था मेरा, किस तरफ आ रहा था, लेफ्ट साइड। ये था Magnetic Field. क्लियर है इतनी बात? ये था Magnetic Field. हालांकि बाहर जाके थोड़ा सा क्या कर रहा है, फ्रिंजिंग हो रही है इसमें।
चलिए अब मेरा काम बचता है इसके लिए फील्ड निकालना। कहां पर निकालना है? आउटसाइड तो जीरो है, मैं पहले ही बता चुका हूं। बचा कहां पर? इनसाइड बचा है, नियर दी एक्सिस बचा है। वो निकालने के लिए मुझे पहला काम, अब आते हैं Ampere's Law पर। Ampere's Law में सबसे पहला काम, पहला स्टेप होता था मुझे एक एम्पीरियन लूप लेना है। पहले ही दिन Ampere's Law की क्लास में जब एम्पीरियन लूप लिया गया तो मैंने बताया था इट मस्ट बी सिमेट्रिकल. कैसा होना चाहिए? सिमेट्रिकल होना चाहिए। किसके सिमेट्रिकल होना चाहिए ये भी बोला था, फील्ड के सिमेट्रिक होना चाहिए, फील्ड के सिमेट्रिक होना चाहिए। जरा देखना, क्या ये फील्ड स्ट्रेट लाइंस की फॉर्म में है? क्या ये फील्ड स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में है? तो मैंने सिखाया था कि जब स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में फील्ड होगा तो उससे मिलता जुलता लूप बनाएंगे, that may be rectangular may be square, वही बन सकता है। तो मैंने क्या किया, एक रेक्टेंगुलर लूप ले लिया। मान लीजिए मुझे इस पॉइंट पर फील्ड निकालना है, मान लीजिए, जस्ट मान लीजिए मुझे यहां पर फील्ड निकालना है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, इस पॉइंट से पास होता हुआ, अब थोड़ा सा कंफ्यूजिंग ना हो जाए तो क्या मैं बीच वाली फील्ड लाइन समेट दूं? आपको याद तो रहेगी ना कि सारी फील्ड लाइन किधर हैं, लेफ्ट साइड हैं। तो इस पॉइंट से पास होता हुआ क्या ले लिया मैंने, एक लूप ले लिया। और लूप कैसा लिया है, रेक्टेंगुलर लिया है। पहला काम हो गया, लूप बन गया। लूप का कुछ नाम रख दे रहे हैं, let it be P Q R S, this is our loop. अगला काम होता था हमारा, इस लूप को हमें देनी होती थी एक सेंस ऑफ रोटेशन। जैसे जैसे मैं बातें बोलते जाऊंगा आपको याद आती जाएंगी। इसको क्या देते थे, एक सेंस ऑफ रोटेशन देते थे। मैंने इसको सेंस ऑफ रोटेशन दे दी। ये आप कोई सी भी दे सकते हैं, आपकी मर्जी है, कोई रोक टोक नहीं है इसमें हमारी तरफ से। हटा देता हूं इस डायग्राम को भी। अब एक स्टेप कंप्लीट हो गया, दूसरा भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद मैं बोलता था कि अब मुझे क्या करना है, वैसे बेसिकली एक स्टेप मैं बीच में स्किप कर रहा हूं, इसको एक सरफेस और देते थे, तो वो सरफेस आप इसके ऊपर फ्लैट सरफेस मान लेते हैं जनरली, तो फ्लैट सरफेस इस पर मान ली मैंने। अब मैंने बोला अगला स्टेप होता था Ampere's Law लगाना। Ampere's Law लगाते थे तो वो क्या कहता था, integration B dot D L is equals to mu naught times current inside the loop, current inside the loop. यही मेरा Ampere's Law था। अब बस मुझे काम क्या करना है, बस B dot D L calculate करना है। यहां पर बी डॉट डी एल में किस पर कैलकुलेट करते थे? ओवर द एंटायर लूप, पूरे लूप पर कैलकुलेट करते थे। पूरे लूप पर नजर रखना, पूरे लूप, लूप में चार साइड्स हैं, एक दो तीन और चार। इन चार साइड्स पे अब नजर देखना जरा, क्या चारों साइड्स पर फील्ड सेम है? ऐसा तो नहीं दिख रहा है। दिख रहा है क्या किसी को चारों साइड पर फील्ड सेम है? सिर्फ अब मैं साइड को नंबरिंग कर देता हूं। Let this is side one, side two, side three and side four. Side four मतलब चौथी भुजा है ये, इसकी क्या है? भुजा, चार भुजाओं वाले। तो मैंने क्या बोला, <clears throat> सॉरी, साइड वन पर फील्ड यूनिफॉर्म है, साइड टू पर देखना फील्ड तो कुछ गड़बड़ी दिख रहा है, थ्री पर तो है ही नहीं, फोर पे भी कुछ गड़बड़ दिख रहा है, Solenoid के अंदर अंदर तो यूनिफॉर्म है, Solenoid के बाहर है ही नहीं। चलिए, तो मैं इस पूरे के पूरे बी डॉट डी एल को चार पार्ट में ब्रेक कर सकता हूं। क्या कर सकता हूं? अरे ऐसा कुछ याद है जब हम गॉसियन, गॉस थ्योरम लगाते थे तो गॉसियन सरफेस के केस में क्या करते थे, पूरी सरफेस को फ्लक्स निकालने के लिए जितने पार्ट में वो ब्रेक हो सकती थी ब्रेक कर लेते थे, इंडिविजुअल पार्ट से निकालते थे। वैसे यहाँ पर कर रहे हैं, क्या कर लिया, बी डॉट डी एल किस पार्ट के लिए, फर्स्ट पार्ट के लिए, यानी फर्स्ट साइड के लिए, plus B dot D L किसके लिए, सेकेंड के लिए, plus B dot D L third part के लिए, plus B dot D L fourth part के लिए, किसके equal, mu naught times current inside. ये जो कहानी है मैंने एक लाइन में लिख दी है। <clears throat> हम ऐसे भी कर सकते थे कि फॉर पार्ट वन अलग से निकालते, सेकंड के लिए अलग से निकालते, थर्ड के लिए अलग से, फोर्थ, फिर उनको ऐड करते, तभी तो टोटल निकलता। तो अब क्या मैंने एक लाइन में लिख ली है क्योंकि बहुत आसानी से अभी कुछ होने वाला है इनके साथ। अभी देखते हैं। फर्स्ट साइड के लिए बात करिएगा, जरा बात करिएगा, बी डॉट डी एल करेंगे तो बी मैंने बताया किस तरफ है, लेफ्ट साइड है, यही तो है बी। देखिए किस तरफ है, लेफ्ट साइड है बी। क्या डी एल भी इसी तरफ है? ये रहा मेरा एरो, तो डी एल भी इसी तरफ है। एंगल कितना है, जीरो है, तो क्या बनेगा, B D L cos zero, cos zero is one, तो क्या बन गया B D L plus. Second case में देखना जरा बहुत केयरफुल होके, सेकेंड केस का डी एल किधर है, जिधर एरो होता है वही तो डी एल की डायरेक्शन होती है, एरो ऊपर की तरफ है, डी एल अपवर्ड है, बी किस तरफ है, लेफ्ट साइड है। अरे एंगल 90 दिखा किसी को कि नहीं दिखा है? और सेकेंड केस में एंगल 90 है और एंगल 90 है तो कॉस 90 इज जीरो, तो सेकेंड पार्ट में हो गया जीरो। थर्ड पार्ट की बात करेंगे, थर्ड पार्ट क्या हमारा Solenoid के बाहर है, Solenoid की बाउंड्रीज कहाँ है, ये रही Solenoid की बाउंड्रीज, ये रही, छुप ना जाए कहीं।
दिख रहा है? अरे ये क्या कर दिया हमने, ये तो एरो था। ये है हमारे Solenoid की बाउंड्रीज। Solenoid के बाहर है यानी फील्ड जीरो है। अगर फील्ड जीरो है तो बी का मल्टीप्लाई जीरो का मल्टीप्लाई जिसमें मर्जी कर लो, कितना हुआ जीरो। अब जल्दी से आप बच्चे सभी बोल देंगे फोर्थ पार्ट के लिए। फोर्थ पार्ट में डीएल किस तरफ है, डाउनवर्ड है, बी किस तरफ है, लेफ्ट साइड है। क्या एंगल फिर से 90 है, 90 है तो फिर से जीरो है, is equals to mu naught times I inside. कुछ समझ लगी बात? तो बन गया मेरे पास फाइनली बी डी एल। अब एक मिनट के लिए रुक जाता हूं थोड़ा सा, बी और integration D L, integration D L is equals to mu naught I inside. अभी तो सिर्फ कॉस की वैल्यू तो ही बन रखी थी, डीएल तो खत्म नहीं किया ना हमने अभी। अब बात आते हैं आगे, सब खत्म हो गया, इतनी छोटी सी कहानी बची। अब दो बातें बची हैं आपको, एक तो डीएल की वैल्यू निकालनी है, दूसरा क्या करना है, आई इनसाइड की वैल्यू निकालनी है। अब मैं आपसे बोल रहा हूं कुछ बातें। ये हमने लिया था एक रेक्टेंगुलर लूप, रेक्टेंगुलर लूप लिया था तो इसकी कुछ साइड ली होगी मैंने, मैंने मान लिया इसकी ये वाली लेंथ कितनी है, एल है, और ये वाली विड्थ कितनी है, बी है। डायग्राम बड़ा बनाना, पूरा पेज चला जाए कोई दिक्कत नहीं है। ये साइड बी है, ये साइड एल है। चलिए एक और बात मैं इसमें एज्यूम कर रहा हूं, एक और बात मुझे गिवन है, एज्यूम नहीं कर रहा हूं, गिवन है क्वेश्चन, ये डेरिवेशन के लिए गिवन है मुझे। क्या गिवन है? Let it be equation number कोई बनी थी अपने पास, नहीं बनी थी। Equation number 1, the number of turns, बहुत ध्यान से, the number of turns, turns क्या थे ये जो लपेटे गए थे, turns per unit length of solenoid are small n. इसकी यूनिट लेंथ पर टर्न्स कितने हैं, एन है, ये कंडीशन दी गई है। इसकी यूनिट लेंथ पर मान लीजिए ये 2 मीटर लंबा है, तो इसकी 1 मीटर की लेंथ पर कितने टर्न्स हैं, स्मॉल एन टर्न्स हैं, डिनोटेड बाय स्मॉल एन। और टोटल टर्न्स को डिनोट करेंगे हम अभी बताएंगे कैपिटल एन से। Small N per unit length के turns, capital N full turns. I think इतनी बातें सब क्लियर हैं। अब मैं इसके आगे की कहानी बताने जा रहा हूं, तो थोड़ा सा इसको रब करना पड़ेगा।
अब मेरी बात सुनना, डीएल का मतलब क्या होता है, मैंने बहुत बार सिखाया है, इंटीग्रेशन डीएल का मतलब टोटल लेंथ। तो किसकी टोटल लेंथ, साइड वन की टोटल लेंथ, और साइड वन की टोटल लेंथ कितनी है, एल है। तो इस बी डॉट डीएल में आगे कंटिन्यू करेंगे, फ्रॉम वन क्या बन गया बी, और डीएल की वैल्यू कितनी बन गई, एल। दिखाई दी इतनी बात, कैसे आया? इंटीग्रेशन डीएल का मतलब टोटल लेंथ, टोटल लेंथ कितनी थी साइड वन की, L is equal to mu naught. अब बचती है आई इनसाइड की वैल्यू निकालना। अब आई इनसाइड की वैल्यू निकालना मैं सिखा दे रहा हूं साइड में। इस लूप आई इनसाइड होता क्या था, लूप के अंदर से कितनी करंट चली गई, लूप के अंदर से कितनी करंट चली गई, जरा देखना, क्या एक बार करंट ये वाली जा रही है, एक बार ये वाली जा रही है, आपको तो दो ही टर्न जाते दिख रहे हैं, but this is a symbolic representation, हो सकता है बहुत सारे हों, कुछ समझे? तो मैंने क्या बोला, यहां से यहां तक कितनी करंट जाएगी, एक टर्न जा रहा है, दूसरा जा रहा है, हो सकता है कई सारे टर्न्स जा रहे हों। तो मैं क्या बोल रहा था, इसकी एक यूनिट लेंथ में कितने टर्न्स हैं, एन टर्न्स हैं एक यूनिट लेंथ पर। तो एल लेंथ पर कितने टर्न्स होंगे, ये लेंथ में ही तो चल रहे हैं, तो एल लेंथ में कितने टर्न्स होंगे, एन एल। तो मैं लिख रहा हूं नंबर ऑफ टर्न्स, या फिर ऐसे लिख लेते हैं, this is length and this is number of turns. Toffee वाला रूल लगा रहे हैं, कुछ बड़ी काम नहीं कर रहे हैं। यूनिट लेंथ पर कितने टर्न्स हैं, एन, तो एल लेंथ पर कितने होंगे, एन इंटू एल। क्या इसमें कोई दिक्कत है? एक रुपए में इतनी टॉफी तो एल रुपए में इतनी टॉफी, ये तो बड़ी बात है ही नहीं, बिल्कुल नहीं, कभी नहीं रही हमारे बच्चों के लिए बड़ी बात रही है क्या? एल लेंथ में एन एल टर्न्स होंगे, एक टर्न में I current जाती है। मैं बोला एक बार करंट इस लूप के अंदर से गुजर गई तो कितनी करंट ले गई, I current ले गई। अगर वही करंट दो बार गुजर जाए तो कितनी करंट ले जाएगी, टू आई, तीन बार तो थ्री आई, और इतने बार चली जाएगी तो कुछ समझे मेरी बात सुनी आपने? मैंने बोला कि ये एक लूप है, इसमें से एक करंट ये जा रही है आई, एक बार फिर से करंट चली गई आई, एक बार फिर से चली गई आई, तो कितनी करंट ले गई वो टोटल थ्री I current चली गई इस लूप के अंदर से। यहां पर भी तो देखो लूप के अंदर से कितने टर्न्स जा रहे हैं, एन एल टर्न्स जा रहे हैं, और हर करंट, हर लूप कितनी करंट लेकर जा रहा है, I current लेकर जा रहा है, तो कितनी करंट हो गई टोटल मेरे पास? आपको अब तक चिल्ला देना चाहिए था कितनी करंट हो गई है, mu naught N L I, ये करंट हो गई है। ये किसकी वैल्यू रख दी मैंने, आई इनसाइड की वैल्यू रख दी है। ये रहा बी इंटू एल। आपको दिख रहा होगा एल से एल खत्म, B is equals to mu naught N I. This is field inside a air filled solenoid. किसके अंदर का फील्ड है? एयर फिल्ड Solenoid के अंदर का फील्ड है ये, mu naught N I. Mu naught N I बड़ा प्यारा याद है करने के लिए है। कुछ इक्वेशंस याद करने में इतनी अच्छी होती हैं कि याद कर सकते हैं, बट बशर्ते याद क्या रहे उनका meaning. What is small N? Small N is the number of turns per unit length. यहीं गड़बड़ कर जाते हैं आप, अभी फंसाता हूं क्वेश्चन में, दो मिनट रुकिए। हालांकि लेक्चर मुझे पता है थोड़ा बड़ा हो गया है, लेकिन I hope आप इसको पूरा देखें तभी कुछ फीलिंग आएगी, कंसेप्ट पूरा खत्म होगा तभी। आधा देख के फिर कंसेप्ट मैं कल इसको दोबारा कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगा। बार बार एक ही चीज़ के पीछे नहीं पड़ सकते ना हम लोग, एक बार में ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। ये बन गया आपके पास relation mu naught N I, बड़ा प्यारा रिलेशन है। अब मेरी बात सुनना, कई बार होता क्या है एग्जाम में, आपको यूनिट लेंथ के टर्न्स नहीं दिए जाते, आपको यूनिट लेंथ के टर्न्स नहीं देते, वो चीटिंग कर लेते हैं। हमने पढ़ा यूनिट टर्न्स के, यूनिट लेंथ के टर्न्स के रूप में है, लेकिन ऐसा नहीं देते, वो पूरे Solenoid के फुल टर्न्स दे देते हैं। जैसे मैंने, उन्होंने बोला कि दो मीटर के Solenoid में दो सौ टर्न्स हैं, तो ये आपको क्या, किससे मतलब है, एक मीटर के Solenoid से मतलब है। पर टर्न्स किस पे चाहिए, पर यूनिट लेंथ पे चाहिए ना, तो एक मीटर में कितने होंगे, सौ होंगे, आप निकाल सकते हैं। लेकिन इस चीज़ को हम आपको बार-बार ना करना पड़े इसलिए रिलेशन बना रहे हैं, एक छोटा सा relation between turns per unit length and full length. अरे अब इतना डिटेल में क्या हम लिखें इसकी हेडिंग, आप समझ गए होंगे। शॉर्ट में लिखेंगे एन और कैपिटल एन के बीच का relation, turns per unit length और फुल लेंथ के टर्न्स। तो मैंने बोला मान लीजिए एल लेंथ का Solenoid है, टोटल टर्न्स कितने हैं, कैपिटल एन है, और पर यूनिट टर्न्स कितने हैं, स्मॉल एन है। तो मुझे इन दोनों के बीच रिलेशन निकालना है। क्लियर है बात? अरे बहुत छोटी सी बात है।
दोनों तरीके से कर सकते हैं। लेंथ वही टॉफी वाला रूल है, टर्न्स, इस तरफ लिख रहा हूं लेंथ, इस तरफ लिख रहा हूं टर्न्स। यूनिट लेंथ पर कितने टर्न्स, स्मॉल एन। कितनी लेंथ पर कैपिटल एन, कैपिटल एल पर कितने हो जाएंगे, स्मॉल एन इंटू एल। क्या ये दिखा है? यूनिट लेंथ पर एन है तो कैपिटल यानी फुल लेंथ पर कितने होने चाहिए, एन इंटू एल। बट उन्होंने तो हमें दे रखे हैं, कितने दे रखे हैं, एन है। इसका मतलब क्या हुआ कि N is equals to small N into capital L. अच्छी लगी बात क्या? कैपिटल एन का मतलब small N into capital L, capital N की फुल लेंथ। अभी अभी भी प्यारा नहीं लगा। हमें किसकी टर्न्स की जरूरत है, स्मॉल एन की, तो स्मॉल एन की वैल्यू यहां से क्या बन गई, capital N upon capital L. Complete turns complete length, complete turns complete length, खत्म कहानी। यहां पर रिप्लेस कर दीजिएगा, एक और फॉर्मूला बन जाएगा, जिनको इस फॉर्मूले से अच्छा लगे वो इससे करें। म्यू नॉट स्मॉल एन की जगह capital N upon capital L into I. This is another form. बहुत बातें हो गई हैं, बहुत कुछ सीख लिया है आपने। अब मैं कुछ एक दो पंच लाइन्स लिखाऊंगा और फिर क्वेश्चन को ख़त्म करूंगा, इस टॉपिक को ख़त्म करूंगा। हटा दूं, अब देखते हैं क्वेश्चन करके दिखाइएगा। कुछ बात मुझे याद आई थी बताने के लिए कि एक बात बतानी है, क्या बतानी है वो अब चली गई। आ जाओ, चलिए देखते हैं। अब एक क्वेश्चन कर रहे हैं हम लोग, लिखिएगा क्वेश्चन मेरे साथ साथ। क्वेश्चन से पहले एक पंच लाइन बोल रहा था आपको, बस लिखने के लिए है, नोट करके लिख लीजिएगा एक बार बस थोड़ी देर के लिए। इसको फिर मैं एक्सप्लेन बाद में करता हूँ। एक्सप्लेन का मतलब एक दो बातें और पढ़नी पड़ेंगी हमें, तब इसका एक्सप्लेनेशन आपके समझ में आएगा। तो अभी के लिए थोड़ी देर के लिए लिखिएगा बस एक बात। जैसे ये Solenoid था, इसके अंदर जो होता है फील्ड यूनिफॉर्म होता है, ये हमने पढ़ा लिया था, और आउटसाइड कितना होता है, जीरो होता है। बट एट the edges पर, जहां पर मैंने बताया था फ्रिंज, फ्रिंजिंग हो रही थी, ये वाली जगह पर जहां पर फील्ड लाइंस की क्या हो रही थी, फ्रिंजिंग हो रही थी, तो एट the edges, ये वाली एज और ये वाली एज, इन एजेस पर फील्ड आधा होता है। किसका, सेंटर का। जो इनसाइड होता है ना उसका आधा रहता है, कहां पर, एजेस पर। तो मैं लिख सकता हूं field at the edges is equals to field इनसाइड का आधा। ये पंचलाइन याद रखिएगा, अभी इसकी एक्सप्लेनेशन कुछ एक दो टॉपिक और पढ़ने के बाद हो सकती है, अभी फिलहाल के लिए रोक देते हैं। तो क्वेश्चन आ जाता है कई बार एग्जाम में, इसलिए मैंने बता दिया है कि अगर आप सेंटर का फील्ड निकाल लें तो एजेस का निकालने के लिए क्या करेंगे, उसका आधा करें। मान लीजिए यहाँ पर फील्ड आया सेंटर पे टेन टेस्ला, तो बाहर एजेस पर कितना होगा, five tesla, as simple as that. इतना सा काम है। पेपर में क्वेश्चन सीधा सीधा पूछ लेते हैं, इसलिए मैंने बता दिया है एक बार, इसको फिर एक्सप्लेन करेंगे। अभी क्वेश्चन दे रहा हूं। हाँ चलिए, एक बात याद तो आ गई है जो मैं बताना चाह रहा था उस समय, याद आई गई है तो अब बता देता हूं क्वेश्चन से पहले। हमने फील्ड निकाला B equals to mu naught N I. This mu naught is called permeability, बताया भी था मैंने उस समय, परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, या फिर आप कह सकते हैं इसके बदले में एयर। दोनों की लगभग सेम रहती है, थोड़ा बहुत फर्क होता है बस। तो ये फ्री स्पेस की परमिएबिलिटी है। हमने पढ़ा भी तो कौन सा Solenoid था, एयर फिल्ड Solenoid पढ़ा था। अगर, अगर ऐसा हो कि वो Solenoid एयर फिल्ड ना हो, वो Solenoid एयर फिल्ड ना हो, उन्होंने कह दिया इसके अंदर मैंने आयरन भर दिया है, तो अब आपको चेंज क्या करना पड़ेगा? क्वेश्चन आता है पेपर में और हंड्रेड परसेंट आएगा, लिख के ले लीजिए अभी मुझसे, छाप लीजिएगा ऊपर, इस बात पे क्वेश्चन आएगा कि एयर फिल्ड ना करके वो कुछ और फिल कर देंगे, तो आपको चेंज क्या करना होगा? If any other material is filled inside it. अब इट कौन है? ये Solenoid. तो फील्ड में चेंज क्या हो जाएगा? अभी मैंने परमिएबिलिटी यूज की है किसकी, स्पेस की या एयर की जो उसके अंदर थी, तो अब उसके अंदर जो भी हमने फिट किया होगा उसी की परमिएबिलिटी यूज करेंगे। तो किसी और की परमिएबिलिटी को म्यू से डिनोट करते हैं तो बन जाएगा म्यू एन आई। बच्चे कुछ बात सुनना, म्यू नॉट का म्यू नॉट परमिएबिलिटी नहीं होती, वो परमिएबिलिटी होती है फ्री स्पेस की। अगर फ्री स्पेस नहीं है तो म्यू नॉट नहीं लगेगा, तो वहां पर क्या लगेगा, उस मीडियम की परमिएबिलिटी which is mu. किसी और मीडियम की परमिएबिलिटी किससे डिनोट करते हैं, म्यू से डिनोट करते हैं। I think इतनी बात आपने सुन पाई है, सुन पाई है। इस पे हम फिर लौट के आएंगे फिफ्थ चैप्टर में, तब बताएंगे आपको कि कौन सा मटेरियल फिल करते हैं और क्यों फिल करते हैं और क्या-क्या इसके फायदे हैं इस जो Solenoid के, वो सब डिस्कस करेंगे फिफ्थ चैप्टर में। अभी मेरी बात आपने समझ ली है क्या करना है। ये कब है, जब कुछ और फिल कर दिया जाएगा। बात खत्म। अब क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट से।
An air filled solenoid, एक टर्म चिपका लेते हैं, ideal solenoid of length 80 centimetre has 1000 turns. कितने टर्न्स हैं उसके पास? 1000 turns. Find the field near its axis if current in it is 2 ampere. If current in it is 2 ampere. Question बहुत ध्यान से पढ़ लेना, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है। एयर फील्ड Solenoid है, वो भी आइडियल है, लेंथ कितनी है 80 सेंटीमीटर और टर्न्स कितने हैं 1000। कहां पर फील्ड बताना है? नियर दी एक्सिस सेंटर, ऐसा कुछ बोला गया है। तो सॉल्यूशन में जरा नजर रखेंगे, मुझे फॉर्मूला तुरंत याद आता है कि B is equals to mu naught N I. जैसे ही मुझे Solenoid दिखा मुझे फॉर्मूला याद आ गया, आपको भी आ जाएगा, बहुत प्यारा सा है mu naught N I. Formula याद आता ही मैं आप क्या करूंगा, मैं इसमें ढूंढूंगा कि क्या मुझे सारी वैल्यूज गिवन है, क्या मुझे I given है, मुझे I given है, कहीं दिख रहा है मुझे, ये रहा I given है, क्या मुझे स्मॉल एन गिवन है। आप बोलेंगे कि 1000 टर्न्स गिवन तो हैं, क्या ये एन की वैल्यू है या कैपिटल एन की वैल्यू है? क्या बोला है, लेंथ दी गई है टोटल और टोटल टर्न्स दिए गए हैं 1000, यानी कि ये कैपिटल एन की वैल्यू है। हमें तो स्मॉल एन की रखनी थी, तो स्मॉल एन का कैपिटल एन का रिलेशन मैंने अभी पढ़ाया था आपको। क्या कर देंगे, म्यू नॉट स्मॉल एन की जगह capital N upon capital L into I. क्या वैल्यू रख सकते हैं आप? वैल्यू रख सकते हैं। आधे से ज़्यादा बच्चे पता है किस बात पे फंसेंगे अभी, म्यू नॉट की वैल्यू नहीं जानते वो। रख देता हूं मैं, एन की वैल्यू कितनी है, टोटल टर्न्स कितने हैं, एन 1000 है। लेंथ कितनी है बच्चे, 80 सेंटीमीटर। अब आधे से ज़्यादा बच्चे यहां पर 80 ही रख देंगे, 80 नहीं रखते हैं, ये सेंटीमीटर में है और हमें किस में कन्वर्ट करनी होगी, मीटर में, क्योंकि सारी वैल्यूज हम एसआई में लेकर चल रहे हैं, करंट भी एम्पियर में है और इसकी वैल्यू हम जो रखेंगे वो भी एम्पियर में रखेंगे, वो भी, अ, एसआई में रखेंगे। तो इसको सेंटीमीटर को कन्वर्ट कर लिया मीटर में, तो ये क्या बन गया, 0.8। कंफर्म। करंट कितनी है, 2 है। म्यू नॉट की वैल्यू लिख लेते हैं, आपको शायद मैंने बताई थी म्यू नॉट अपॉन 4 पाई की वैल्यू होती है ten to the power minus seven. तो म्यू नॉट की कितनी होगी, 4 पाई कहाँ चल लेगा, ऊपर चल लिया 4 pi into ten to the power minus seven. गुणा भाग कर लीजिएगा, कर लेंगे और बता देंगे मुझे आंसर। पहले मैं इस डेसिमल से इसको काट दिया, दो से इसको काट दिया चार बार, चार से इसको काट दिया पच्चीस सौ, गुणा भाग कर लेंगे, कर लीजिएगा। कर दूं क्या, मैं ही कर दूं? चलिए आप भी कहेंगे क्या याद करेंगे, सर ने इतना काम भी कर दिया। पच्चीस सौ इंटू चार, सुनते रहना, पच्चीस सौ इंटू चार के दस हज़ार हो गए, twenty five hundred into four ten thousand हो गए। टेन थाउजेंड को क्या मैं टेन की पावर फोर लिख सकता हूं क्या, इंटू पाई का into ten to the power minus seven. अरे देख लेना जरा, पावर कितनी बच गई है, चार प्लस की है, सात माइनस की, माइनस तीन बच गई है, तो that is three point one four into ten to the power minus three tesla. ये आपका आंसर आ गया। कैलकुलेशन चेक कर लेना, मैंने फटाफट में करी है, हो सकता है कुछ चूक गया हो दूर से देखने पर, आप अपना देख लेना। दिस इज योर बहुत प्यारा सा एक छोटा सा कंसेप्ट। एक क्वेश्चन होमवर्क का भी बन सकता है चाहें तो, अब नहीं चाह रहे हैं, बहुत हो गया है, बहुत बड़ा लेक्चर हो गया। पढ़िएगा, कंप्लीट करिएगा। और हाँ, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो आपके होम एग्ज़ाम्स हों, चाहे वो आपके बोर्ड एग्ज़ाम्स हों, सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है। All the best.